So hey guys welcome back to the channel and finally आ चुके हैं एक और न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो के साथ। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाली है क्योंकि देखो एम असिस्ट के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को ये डाउट्स रहते हैं कि भाई एम असिस्ट ऑफ पे हम अगर खेलेंगे तो हमारे हेड ज़्यादा कनेक्ट होंगे या फिर ऑन पे अगर खेलेंगे तो ज़्यादा हमारे हेड कनेक्ट होने वाले हैं। ओवरऑल ये सवाल रहता है कि भाई एम असिस्ट ऑफ पे या ऑन पे किस पे ज़्यादा हमारा बेटर गेम प्ले निकलने वाला है। तो यहाँ पे भाई सारी चीज़ें मैं तुम्हें क्लियर कर देने वाला हूँ कि तुम अगर कॉम्पिटेटिव प्लेयर हो तो तुम्हें क्या करना है, तुम अगर क्लासिक प्लेयर हो तो तुम्हें क्या करना है, या फिर तुम टीडीएम प्लेयर हो तो तुम्हें क्या करना है। तो सारी जानकारी तुम्हारा भाई तुम्हें आज देने वाला है अबाउट एम असिस्ट। तो गाइस देखो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना क्योंकि यार जितना ज़्यादा तुम लाइक करते हो ना भाई तो उतना ही ज़्यादा मोटिवेशन हमें मिलता है। और इस वाली वीडियो को लाइक एम हम रख रहे हैं फिफ्टीन थाउजेंड लाइक्स, तो पंद्रह हज़ार का लाइक एम है, फटाफट से कंप्लीट करवा देना। और देखो लाइक करे बिना तुम्हें जाना नहीं है, फटाफट से लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर लेना चैनल को ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स वाली एंड गेम प्ले वीडियोस के लिए। बाकी without wasting any more time let get started. So guys देखो सबसे पहले पॉइंट की अगर बात करें ना तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि एम असिस्ट ऑफ करने की हमें ज़रूरत ही क्यों पड़ती है। अब देखो बाई डिफॉल्ट है ना सभी का ऑन रहता है एम असिस्ट, तो ऐसी क्या चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ जाती है कि हमें उसे ऑफ करना पड़ता है। तो गाइस देखो जो भी कॉम्पिटेटिव प्लेयर्स होते हैं ना वो जो प्रैक्टिस स्क्रिम्स खेलते हैं, प्रैक्टिस के लिए कस्टम्स वो खेलते हैं, उनमें वो सभी लोग है ना भाई ज़्यादातर प्रेफर करते हैं कि एम असिस्ट ऑफ पे वो खेले ताकि उनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो एम असिस्ट ऑफ पे। तो गाइस देखो ऐसे में अगर उनके सामने एक पेड टूर्नामेंट आ जाता है जहाँ पे उन्हें पैसे मिलने वाले खेलने के लिए, तो ऑब्वियसली देखो गाइस वो एम असिस्ट ऑन करके खेलेंगे। और अगर उन्होंने ऑफ पे प्रैक्टिस की होगी तो सपोज कर सकते हो तुम कि ऑन पे उनका गेम प्ले कैसा जाने वाला है। तो गाइस देखो सिंपल वर्ड्स में अगर बताऊं तो एम असिस्ट ऑफ पे जितना ज्यादा तुम खेलोगे ना उतनी ज्यादा तुम्हारी अच्छी प्रैक्टिस होने वाली है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी तुम एम असिस्ट ऑन पे खेलोगे तो तुम्हारा जो एम है ना भाई वो गॉड लाइक रहने वाला है। सो गाइस देखो एम असिस्ट को ऑन या ऑफ करना है वो तुम्हारे ऊपर है, लेकिन ये तुम्हें पता कैसे चलेगा कि तुम्हें ऑफ पे खेलना है या फिर ऑन पे खेलना है, तो वो तुम्हारा भाई अभी तुम्हें बताने वाला है। तो सबसे पहले हम देखो क्लासिक प्लेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। अभी फिलहाल के लिए देखो मैं भी क्लासिक प्लेयर हूँ, I don't play competitive matches, तो अभी मैं भी क्लासिक प्लेयर्स में ही आ जाता हूँ। तो यहाँ पे भाई देखो मैं एम असिस्ट ऑन करके खेलना ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। गाइस देखो क्लासिक प्लेयर्स में भी दो तरह के प्लेयर्स होते हैं, एक वो वाले प्लेयर हो जाते हैं जिनको आगे चल के फ्यूचर में कॉम्पिटेटिव खेलने की इच्छा होती है, फिर उन्हें खेलना होता है, एंड एक दूसरे प्लेयर होते हैं जो सिर्फ कॉन्टेंट के लिए खेलते हैं, मजे के लिए खेलते हैं, सिर्फ और सिर्फ रैंक पुश के लिए खेलते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ कंटेंट वाली लिस्ट में। तो यहाँ पे देखो मेरा जो प्रायोरिटी रहता है ना वो रहता है कि मैं जितनी भी मैचेस खेलूँ ना उतने में ज़्यादा से ज़्यादा क्लिप्स मैं निकाल पाऊँ। अब सपोज करो आप रैंक पुशर हो तो आपका प्रायोरिटी ये रहता होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लस ले पाओ, और प्लस कब लोगे, जब आप बंदे मारोगे। तो ऐसे में भाई आप चोक नहीं कर सकते हो वहाँ पे, तो ऐसे में गाइस आपको एम असिस्ट ऑन रख के ही खेलना पड़ेगा वहाँ पे। और अगर कंटेंट क्रिएटर हो तुम यूट्यूब के लिए खेलते हो, यूट्यूब पे वीडियोस डालते हो, तब भी तुम्हें ऑन करके ही खेलना है वहाँ पे। एंड अब आ जाते हैं दूसरे वाले प्लेयर जो कि हमारे कॉम्पिटेटिव प्लेयर होते हैं, जो क्लासिक खेल रहे होते हैं फिलहाल। तो गाइस देखो तुम्हारी अगर ज़्यादा प्रैक्टिस तुम्हें चाहिए ना तो तुम्हें जो है एम असिस्ट ऑफ पे खेलने की मैं ज़्यादा सलाह दूंगा। और यहाँ पे भाई एक चीज़ छोड़ देना कि तुम्हारा टीयर की तुम्हें टेंशन होती है, तुम्हारे रैंक की तुम्हें टेंशन होती है, वो सारी चीज़ों के बारे में सोचोगे ना तो भाई तुम कभी भी इंप्रूव नहीं कर पाओगे। तो अगर तुम्हें फ्यूचर में कॉम्पिटेटिव खेलना है तो एम असिस्ट ऑफ पे खेलो, रैंक की टेंशन मत करो, टीयर की टेंशन मत करो, सोचो बस तुम्हें अपने आप को बेटर बनाना है, तुम्हारी स्किल्स तुम्हें इंप्रूव करनी है। क्योंकि गाइस आज से कुछ टाइम पहले मैं भी ऐसा ही प्लेयर था, मुझे भी कॉम्पिटेटिव खेलना था, मैं भी भाई दो तीन सीजन तक है ना लगातार भाई एम असिस्ट ऑफ पे खेला हूँ, तब जाके भाई मेरा अभी गेम प्ले ऐसा हो चुका है ना कि मैं अगर एम असिस्ट ऑन पे खेलूँ या ऑफ पे खेलूँ मुझे पता नहीं चलता, बंदे मैं हमेशा मारता हूँ। तो ऐसी अगर तुम प्रैक्टिस कर लोगे तो तुम भी जानते हो गेम प्ले तुम्हारा कैसा आने वाला है। तो गाइस देखो अभी हम बात कर लेते हैं कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स के बारे में। तो देखो गाइस कॉम्पिटिटिव के लिए मैं सीधा बोल दूंगा कि जब तक तुम प्रैक्टिस के लिए खेल रहे हो ना, प्रैक्टिस स्क्रीम्स होती हैं कॉम्पिटिटिव वालों को पता होगा, तो जब तक तुम प्रैक्टिस स्क्रीम्स खेल रहे हो ना भाई तब तक वहाँ पे एम असिस्ट ऑफ पे खेलो, क्योंकि तुम हार जाओगे तो भी तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, तुम जीत जाओगे तो भी तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला है। तो ज़्यादा से अच्छा ये होगा कि तुम एम असिस्ट ऑफ पे खेलो ताकि तुम्हारी प्रैक्टिस तो एटलीस्ट ज़्यादा हो जाए वहाँ पे। अब देखो प्रैक्टिस स्क्रीम्स के अलावा होती है पेड स्क्रीम्स, तो वहाँ पे भी अगर देखो तुम्हारा ज़्यादा पैसा नहीं लग रहा है ना तो भाई मैं सजेस्ट करूँगा कि यार तुम एम असिस्ट ऑफ पे खेलना ज़्यादा प्रेफर करो। लेकिन सपोज करो तुम अगर टूर्नामेंट खेल रहे हो, तुम्हें ज़्यादा प्राइस पूल मिल रहा है, तुम्हारी ट्रॉफी है ज़्यादा बड़ी, तो वहाँ पे भाई तुम देखो अचानक से एम असिस्ट ऑन करोगे ना तो तुम्हें भी पता है कैसा फ़र्क दिखने वाला है। तो ऐसे टाइम पे तुम एम असिस्ट ऑन करके खेल सकते हो। बाकी अगर तुम प्रैक्टिस के लिए खेल रहे हो, प्रैक्टिस स्क्रिम्स खेल रहे हो, तो वहाँ पे तुम ऑफ करके खेलोगे ना तो ज़्यादा बेटर रहेगा तुम्हारे लिए। तो गाइस ऐसे में होता क्या है ना कि जब भी तुम बड़े बड़े टूर्नामेंट्स खेलते हो ना तो कभी कभी वहाँ पे एम असिस्ट है ना बाय डिफॉल्ट ऑफ करके रखते हैं वो लोग, तो वहाँ पे अगर तुम खेलोगे तो तुम उनसे डेफिनेटली चोक होने वाली, क्योंकि तुमने एम असिस्ट ऑफ पे कभी प्रैक्टिस ही नहीं की। तो इसलिए गाइस तुम अगर प्रैक्टिस स्क्रीम्स में ऑफ पे खेलोगे ना एम असिस्ट पे तो ज़्यादा तुम्हारे लिए बेटर रहने वाला है। सो गाइस अभी हम बात कर लेते हैं टीडीएम प्लेयर्स के बारे में कि उन्हें क्या करना है, उन्हें ऑफ पे रखना है या फिर ऑन पे रखना है। तो देखो गाइस तुम्हारे ऊपर है भाई, तुम ऑफ पे रखोगे तो भी तुम्हारा कुछ नहीं जाने वाला है, अगर तुम ऑन पे रखते हो तो भी तुम्हारा कुछ नहीं जाने वाला है, अनलेस कि तुम एक टूर्नामेंट ना खेल रहे हो, क्योंकि टूर्नामेंट भाई टीडीएम्स के भी होने लग गए आजकल, तो वहाँ पे भी शायद होता होगा कि एम असिस्ट ऑफ तुम रख सकते हो। बाकी गाइस देखो तुम अगर फन के लिए टीडीएम वगैरह खेलते हो, वन we one करते हो, तो वहाँ पे देखो तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा जीतने की इच्छा होती होगी, तो तुम ऑन रखोगे ना तो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेटर रहने वाला है। गाइस देखो काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्लेयर्स होते हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ टीडीएम खेलना होता है, गेम में वो आते हैं और सिर्फ और सिर्फ टीडीएम खेलते हैं, ना तो वो क्लासिक खेलते हैं ज़्यादा, ना फिर वो कॉम्पिटिटिव खेलते हैं। तो गाइस देखो तुम ऐसे प्लेयर हो ना तो तुम ऑन पे खेल लो भाई, जितना ज़्यादा तुम खेलते हो एटलीस्ट तुम उसमें तो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाओगे और तुम्हारे को मज़ा भी आएगा खेलने में, क्योंकि मुझे नहीं लगता कोई ऐसा प्लेयर होगा ना तो उसे फ्यूचर में कुछ ऐसा करना होगा कॉम्पिटेटिव में, या फिर वो रैंक पुश भी करता होगा। एंड गाइस फिर आ जाते हैं हमारे ऐसे प्लेयर भाई जो मतलब चैट में जा जाके भाई वन we one के लिए बोलते रहते हैं, हर प्लेयर को वो वन we one के लिए बोलते हैं, जैसे उन्हें रूम कार्ड मिलता है तो बोलते हैं आजा वन we one करते हैं। तो भाई देखो ऐसे भी बहुत सारे प्लेयर्स होते हैं, इवन मेरी फ्रेंड लिस्ट में बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं। तो अगर तुम ऐसे प्लेयर हो ना भाई तो तुम ऑन पे खेल लो भाई, तुम्हें जीतने की ज़्यादा इच्छा है ना तो तुम ऑन पे खेल लो। बाकी मैं ऐसी जगह प्रेफर करता हूँ, लाइक मेरे अगर दोस्तों के सामने मैं हार भी जाऊँगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो यहाँ पे मैं ट्राई करता हूँ कि एम एस ऑफ पे मैं खेलूँ ताकि मेरी प्रैक्टिस वहाँ पे एटलीस्ट ज़्यादा हो सके। अगर तुम्हें कभी ऐसा होता है कि तुम्हें रैंडम बंदे ने चैलेंज कर दिया है, तुम्हें जीतना ही है कैसे भी करके, कोई टूर्नामेंट तुम खेल रहे हो, तुमने पैसों पे वन we one लगाया, तो भाई तुम देखो ऑन पे खेलो, तुम्हारा बेस्ट दौर जीत के दिखाओ वहाँ पे। बाकी अगर तुम्हें हारने से उस बंदे से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो तुम ऑफ पे खेलोगे तो तुम्हारी प्रैक्टिस होने वाली है वहाँ पे ज़्यादा।
तो गाइस देखो अभी हम बात कर लेते हैं कि AIM ASSIST OF पे या फिर ऑन पे तुम्हारे हेडशॉट किस पे ज़्यादा कनेक्ट होते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों के सवाल रहता है। तो देखो गाइस जहाँ तक मुझे लगता है ना AIM ASSIST OF पे ना तुम्हारे ज़्यादा हेडशॉट कनेक्ट होते हैं, क्योंकि AIM ASSIST भाई कैसे काम करता है, वो जब भी तुम बटन दबाते हो ना अपना फायर वाला, गाइस AIM ASSIST करता क्या है ना कि आपके जो क्रॉस है ना उसको एनिमी की बॉडी की तरफ लेके जाता है। तो ऐसे में अगर तुम AIM ASSIST OF कर देते हो तो तुम्हारा जो बॉडी की तरफ जाने वाला एम है ना भाई वो हेड पे भी जा सकता है, बॉडी पे भी जा सकता है, वो तुम पे डिपेंड करता है कि तुम क्रॉस को कहाँ पे रख रहे हो, क्योंकि AIM ASSIST वहाँ पे काम बिल्कुल भी नहीं कर रहा होता है। तो ऐसे में भाई मैं जब भी AIM ASSIST OF पे खेलता हूँ ना तो मेरे ज़्यादा हेडशॉट वहाँ पे कनेक्ट होते हैं। तो या गाइस यार I guess तुम्हें अभी तक पता चल गया होगा कि तुम्हें AIM ASSIST ON रखना है या फिर ऑफ रखना है, और अगर तुम ऑन रखोगे तो ज़्यादा हेड कनेक्ट होंगे या फिर ऑफ रखोगे तो ज़्यादा हेड कनेक्ट होंगे। बाकी तुम क्या सोचते हो इसके बारे में, लाइक ऑफ पे ज़्यादा तुम्हारे हेड कनेक्ट होते हैं या फिर ऑन पे कनेक्ट होते हैं, तो मुझे भाई वो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर से कर देना इस वाली वीडियो को एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को ऐसी ही टिप्स एंड ट्रिक्स वाली एंड गेम प्ले वीडियोस के लिए। बाकी मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.